नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। आज कितने रोचक विषय से, कितने मार्मिक और इमोशनल विषय से आप लोगों का हम परिचय कराएंगे और ये बहुत मासूम सा विषय है। इस विषय को हर कोई समझ नहीं पाता है, कोई कोई समझता है और जो समझता है उसे लोग मूर्ख समझते हैं। <laughs> ये विडंबना है। मैं समझा तो मैं पागल। रिश्तों को खोने का डर, अक्सर इस डर से कहीं ना कहीं इस पृथ्वी का हर इंसान बच्चे से लेकर के बूढ़े तक डरता रहता है और उसी डर के साए में जीता रहता है। मित्रों, ये विषय ही ऐसा है। बच्चे को डर है मम्मा न खो जाए, पापा ना खो जाए। खोना इन द सेंस किसी तरह से रिश्ते का खत्म होना, चाहे मर के खत्म हो या सेपरेट होके खत्म हो, दो ही अवस्था होती है। मिसअंडरस्टैंडिंग के साथ खत्म हो। सेपरेट जो होता है रीजन के साथ होता है, रीजन ए टू जेड कुछ भी हो, वो उस रीजन पे जाना ही नहीं, वो विषयांतर हो जाएगा। सिर्फ एक चीज को यहां समझना है कि रिश्तों को खोने का डर हम सबको बचपन से लेकर और मृत्यु पर्यंत तक बना रहता है। यही एक डर 24 घंटे रहता है, बारहों महीने रहता है। और जब एक बार इस तरह का डर सामने आ जाए, मतलब आपको लग जाए कि अब रिश्ता टूट जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो उसके बाद से तो ये डर कंटिन्यूअसली बना रहता है। और जब दो तीन बार ऐसा डर लग जाए, दो तीन बार अगर ऐसा डर लग जाए कि अब रिश्ता टूटा कि तब टूटा, तब तो आप हर पल इसी डर में जीते हैं, हर दिन ऐसे ही जीते हैं, ऐसे ही निकालते हैं। दोस्त के साथ, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के साथ, हस्बैंड वाइफ के साथ, मम्मा पापा के साथ, बेटा बेटी के साथ, दामाद जमाई के साथ, हर जगह जो ज्यादा नजदीक होता है उसके खोने का डर उतना ज्यादा सताता है। I can't live without you, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। अक्सर ये वाक्य कानों में मेरे भी सुनाई देते हैं आप लोगों की समस्याओं के रूप में। तो ये जो डर है ये आंतरिक रूप से आपको परेशान करने लगता है।
और आप एक ऐसे डर के साए में जीने लग जाते हैं, जीने को मजबूर हो जाते हैं, जो मतलब होना ही होना है। एक ना एक दिन उस रिश्ते के बगैर तो जीना ही जीना है। लेकिन अब है डर तो है, है केतु तो है, है षष्ठेश तो है, है शनि राहु तो है, है पीड़ित लग्नेश तो है, आप कर क्या सकते हैं? लेकिन इस डर को हम अज्ञानतावश और भावुकतावश निकाल नहीं पाते। दो रीजन है इस डर के साथ जीने का, दो कारण है, एक अज्ञानता और एक भावुकता, बहुत ज्यादा इमोशनल होना। तो कुंडली में जिन दशाओं का हमने अभी नाम लिया या जिन ग्रहों का हमने जिक्र किया, वो यकीनन इस तरह की घटना के जिम्मेदार होते हैं, इस प्रकार के थॉट्स के जिम्मेदार होते हैं, इस प्रकार की परिस्थिति के भी जिम्मेदार होते हैं। मूल में परिस्थिति है, मूल जो जड़ है वो है सिचुएशन। सिचुएशन के जिम्मेदार these planets which Shani, Rahu, षष्ठेश, पीड़ित लग्नेश। फोड़ लो मूर, कपार मार दीवार में, सारे एकदम टूट फूट के लहू लुहान हो जाए, मर जाए, कूद जाए छत से, इनार कुआं ताक ले, मतलब पागल किसके लिए? जिसको एक दिन खत्म होना ही होना, कितना भी अच्छा बॉन्डिंग हो, मरेगा ना एक दिन। बस वो वाली फीलिंग जो तब आएगी वो आज क्यों नहीं आ रही है? अच्छा, आप, आप कोई ना कोई तो आपके सामने मरा होगा, वो मरने वाली फीलिंग तो आप ला सकते हैं ना सोच के, उस सिचुएशन को, वो घटित हो चुका है, तो आज सोच लेंगे तो क्या हो जाएगा। अब मार छाती, बेटा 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 बेटी दमाद है तेरे की, सारे के एकदम धई के कुल कुकर्म इन्हन खातिन खाली चोर बन गए, डकैत बन गए, छिनैती करे लागेन, कुल कुकर्म इन्हन खातिन। और एक दिन उन्हन के मरक बाय।
मुझे पता है कि आप लोगों को बताने ऐसा लग रहा होगा कि मैं बता रहा हूं तो मैं ऐसा, मैं बता रहा हूं तो यकीनन मैं ऐसा सोच चुका हूं, मतलब मुझे नहीं डर है, मुझे नहीं डर है, इतना सा भी डर नहीं है, यकीन मानिए, ट्रस्ट मी। साधना करना पड़ता है, कुछ को प्रकृति साध के भेजती है, मतलब उनका प्रारब्ध प्रबल था तो वो आज इंस्टेंटली एकदम से ऐसा सोच सकते हैं। आपको साधना करना पड़ सकता है, अंतर इतना है। साधिए, योगा करिए, मेडिटेशन करिए, प्रतिदिन सोचिए, प्रतिदिन समझिए कि ये होना है, ये होनी है, ये तो हो, हो के रहेगी। तो उम्मीद बांधकर खोने के डर में जीने को अभिशप्त आप मित्रों से हम यही गुजारिश करेंगे कि मैं जो उपाय बता रहा हूं इसे तो आप करिएगा ही, लेकिन मूल है आपका मानसिक रूप से मजबूत होना, ये जड़ है। आप आंतरिक रूप से, मानसिक रूप से बहुत मजबूत अपने आप को बनाइए, स्ट्रांग बनाइए, फीलिंग्स बिल्कुल आपकी स्ट्रांग हो, किसी तरह की ऐसी समस्या आपके जीवन में ना आए। अगर सिचुएशन एकदम से अचानक आए तो याद करिए अपने इस दोस्त को, याद करिए अपने इस एस्ट्रो फ्रेंड को कि क्या कहा था एस्ट्रो फ्रेंड ने कि आ सकती है ये सिचुएशन, आज ही आ जाए, बी प्रिपेयर्ड। आप अकेले इस ब्रह्मांड को बदलने की कुवत रख सकते हैं। आज कितने संसाधन हैं हमारे पास। एक वक्त हुआ करता था सेवेंटीज, सिक्सटीज में, एटीज तक, लेट एटीज तक, जब आप हम सब बंधे थे, बहुत सीमित संसाधन थे। आज बहुत कुछ हमारे हाथ में है चेंज कर जाने का, कर गुजरने की। तो एक खास रिश्ते को लेकर के कपार फोड़ देना या कपार फोड़ लेना, किसी को मार बैठे या हम खुद मर बै-, मर बैठे, ये मतलब बेकार की सोच। व्हाट इज दिस? ऐसे ये, ये, ये एक्सप्रेशन होना चाहिए, ऐसे ये एक्सप्रेशन होना चाहिए, है चल चल ऐसे। <clears throat> तो आप कितने भी असहाय क्यों ना हो, सबसे बड़ा असहायनेस क्या है? असहायनेस क्या है सबसे बड़ा? एक का है, पैसा नहीं है। जब पैसा आ जाएगा तब लोग नहीं है।
एक ही मिलेगा, चुन लीजिए। पैसे की तरफ जाना है, रिश्तों को साइड कर दीजिए, रिश्ते निभाने हैं, पैसे साइड कर दीजिए। हाँ, शारीरिक अपंगता कुछ आ जाए तो भी असहाय नहीं होना है। तो मेरे ख्याल से ये एक motivational feeling along with astrology हमने आपको आज दिया है कि इन क्रूरतम ग्रहों के द्वारा प्रदत्त सिचुएशन, परिस्थिति को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कैसे करें। बी प्रिपेयर्ड फॉर एवरीथिंग, हर चीज के लिए हर पल तैयार रहिए, सिंपल, और कोई परिस्थिति नहीं है। हम तो याद कर लेते हैं कि दिल्ली हम आए थे तो क्या लेकर आए थे, डेढ़ सौ रुपये का झोला, दो चार ठो पुरान कपड़ा। हर संघर्षशील की कहानी निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत सिमिलर। हाँ, समानता, भाग्य उनका साथ देता है तो उनके द्वारा जो होता है वो फलित हो जाता है। अंतर इतना है कि आपने किया फल नहीं मिला, हमने किया फल पा लिया, इतना अंतर है। संतोष करिए, सब चीजें कनेक्टेड हैं। रिश्ता खोया, पैसे पाए, पैसे आए, रिश्ते नहीं रहे, पत्नी कहीं चली गई, बच्चे कहीं चले गए, भाई अहंकारी समझने लगा, दोस्त कहते साला ईगो में रहता है, यही सारी चीजें। लेकिन पैसा है ना आपके पास, सिंपल, तो आप अपनी इच्छाओं को पूरी किए, तो उसमें बहुत ज्यादा सोचने वाली बात नहीं है। सोचना है बस इतना है कि आप खुश कैसे रहें, दैट्स इट, फुल स्टॉप. उपाय, 108 चावल के दाने लीजिएगा, कच्चे चावल के दाने 108 की संख्या में, और उन पर हल्दी छिड़क करके एक चांदी के सिक्के के साथ किसी सफेद कपड़े में बांध कर रख लीजिए अपने पास। इस डर से बाहर आ जाएंगे, हमेशा के लिए रहने दीजिएगा। होली दिवाली में चेंज कर दीजिएगा, चावल कहीं इधर उधर पक्षियों में डाल दीजिएगा, कपड़ा वही यूज कर लीजिएगा और सिक्का वही यूज कर लीजिएगा। बस इतना करिए, रिश्तों के खोने के डर से बाहर आएंगे। 22 से 26 सूर्य ग्रहण अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, कॉल कर सकते हैं। 14, 15, 16 चंडीगढ़ और सूरत का भी अपॉइंटमेंट शुरू हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।